हेलो दोस्तों, welcome back to my another blog. Mamta ki duniya में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। दादी माँ के घरेलू नुस्खे अड़तीस best kitchen tips लेके आई हूँ, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिए। नंबर वन टिप्स है, चेहरे से तिल को साफ करने के लिए तिल वाली जगह पर हर दिन नारियल का तेल लगाइए। ये उपाय कुछ दिनों नियमित रूप से दोहराने से तिल हल्के होने लगेंगे और धीरे धीरे गायब हो जाएंगे। बेकिंग सोडा और कस्टर्ड ऑयल चेहरे से अनचाहे तिलों को हटाने के लिए बेकिंग सोडा और कस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगली टिप्स है, अगर आपका पेट ज़्यादा बढ़ रहा है तो सुबह खाली पेट मेथी का या सूप का ड्रिंक पीने से मोटापा वाली जंक फूड होता है और एक्स्ट्रा चर्बी कम होती है। अगली टिप्स है, महंगे महंगे फेस वॉश भी इस उपटन के सामने फैल। आप बाज़ार में बिकने वाले महंगे फेस वॉश की जगह चंदन पाउडर से मुंह धोएं तो इससे आपकी स्किन को कई फायदे मिलते हैं। स्किन पर चंदन लगाने से रेशम स्किन, मुहासे, रेडनेस आदि से छुटकारा मिल सकता है। इसके अलावा इसमें एलोमेटिक और मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके चेहरे को ठंडा रखती हैं। चंदन में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो स्किन प्रॉब्लम की छुट्टी करते हैं। साथ ही चंदन के इस्तेमाल से स्किन ग्लोइंग और मुलायम बनाती है। अगली टिप्स है, जो औरतें अक्सर थकान महसूस करती हैं उनका दूध में छुहारा उबालकर पीना चाहिए। अगली टिप्स है, नाभि में तेल डालने से चेहरा सुंदर और बाल भी चमकदार बनते हैं। अगली टिप्स है, तारो ताज़ा प्याज खाने से शरीर में खून बनता है। अगली टिप्स है, खाना खाने के बाद थोड़ा जीरा पीस कर खाने से पाचन तंत्र मजबूत रहता है। अगली टिप्स टिप्स है, एक्सपर्ट की माने तो महिलाओं में तनाव और नींद की कमी उनका मोटापा तेज़ी से बढ़ाती है। पानी ज़्यादा पिएं, प्रोटीन का ज़्यादा सेवन करें, पर्याप्त नींद लें, कार्डियो एक्सरसाइज करें। अगली टिप्स है, अगर आपके घर बैठे पार्लर जैसी ग्लो चाहिए, आप बादाम के तेल में रोज़ाना पाँच सात मिनट के लिए चेहरे पर मसाज ज़रूर करें। बादाम के तेल में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इस तेल में vitamin A, vitamin A, omega three acid, zinc जैसे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। ये आँखों के नीचे पड़ी झुर्रियाँ को ठीक करता है, चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आने देता है, चेहरे पर बहुत ही अच्छा ग्लो लाता है। अगली टिप्स है, चोट के निशान पर थोड़ा सा घर का बना हुआ मक्खन लगाने से चोट दर्द में आराम मिलेगा। अगली टिप्स है, कपड़े को गीला करके नाभि पर रखने से पेशाब की जलन में तुरंत आराम मिलता है। अगली टिप्स है, जो औरतें दूध में जैतून का तेल मिलाकर चेहरे की मालिश करती हैं उनके चेहरे पर कभी भी झुर्रियाँ नहीं आती हैं और चेहरे पर रंग भी साफ होता है। अगली टिप्स है, रोज़ाना बच्चों को खिलाने की आदत ज़रूर डालें। अगली टिप्स है, जिनके जोड़ों में हाथ पैरों में दर्द होता है उनको तिल के तेल के लहसुन को पीस कर पेस्ट बना लें। अगली टिप्स है, मेथी के लड्डू हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। मेथी के लड्डू खाने से जोड़ों को दर्द दूर होता है।
अगली टिप्स है, तीस की उम्र के बाद मेथी दाने का पानी पीना सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इससे आपके जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द नहीं होता है। अगली टिप्स है, एक हरड़ का सेवन हमको लंबी आयु देता है। अगली टिप्स है, खाली पेट सूप का पानी पीने से वज़न तेज़ी से कम होता है। अगली टिप्स है, भोजन में अंकुरित अनाज का प्रयोग करने से शरीर के विषैले पदार्थ दूर होते हैं। अगली टिप्स है, व्यायाम के बाद अपने अनुसार कुछ ड्राई फ्रूट रात में भिगोकर भिगोए हुए बादाम या चना या कुछ भी हेल्थी खाएँ। चाय की आदत हो तो कोशिश करें ग्रीन टी या फिर बिना दूध की गुड़ डालकर काली चाय लेने की। अगली टिप्स है, भोजन किसी भी समय का हो, भोजन के बाद थोड़ा सा जीरा और गुड़ मिलाकर खाएँ। जीरा मुँह फ्रेशन का काम भी करता है और पाचन के लिए भी लाभदायक है। भोजन के तुरंत बाद यूरिन पास करें, 10-15 मिनट वर्जन आसन में बैठें। अगली टिप्स है, खाना खाने के आधा घंटे पहले नमक के साथ अदरक का सेवन करने से भूख बढ़ती है। अगली टिप्स है, रोज़ आंवले का सेवन करने से आंखें और बाल स्वस्थ रहते हैं। अगली टिप्स है, जी मचलने पर आधा लौंग का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसने से आराम मिलता है। अगली टिप्स है, बुखार होने पर भूखे रहो या एक कड़क चाय चाहिए जिसमें लौंग, काली मिर्च, तुलसी के पत्ते, नींबू डालकर पियो, आराम हो जाएगा, हो जाता है। जो चाय नहीं पीता उसे तो एक कड़क चाय पिला दो तो उसे ऐसा लगेगा जैसे बुखार था ही नहीं। अगली टिप्स है, उल्टी होने पर बड़ी इलायची काट कर पानी के साथ सेवन करें, उल्टी में आराम मिलता है। अगली टिप्स है, अंडे का अंडे का तेल जिसे कैस्टर ऑयल भी कहते हैं, बालों को जड़ों में लगाने से बालों के टूटने की समस्या और डैंड्रफ की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। अगली टिप्स है, रात में सोने से पहले एक गिलास गर्म पानी पीकर सोने से हार्ट स्टोन से बचा जा सकता है। अगली टिप्स है, छः महीने से ऊपर की उम्र के बच्चों को सर्दी लगने पर जायफल को थोड़ा सा घिसकर माँ के दूध के साथ दो से तीन बार पिला देने पर बच्चे की सर्दी ठीक हो जाती है। अगली टिप्स है, कभी भी किसी को डायरिया हो तो नमक चीनी को पानी में मिलाकर पिलाते रहने से शरीर में कमजोरी महसूस नहीं होती है। अगली टिप्स है, चेहरे के रंगत दिखाने के लिए मसूर की दाल को दूध में फुलाकर फिर उसे पीसकर चेहरे पर लगाइए, दस मिनट तक रहने दें, फिर पेस्ट सूख जाने पर रगड़कर पानी से साफ करने किसी भी साबुन या फेस वॉश से ज़्यादा काम की चीज़ है, इससे चेहरे की रौनक बढ़ जाती है।
अगली टिप्स है, घुटनों के दर्द का रामबाण इलाज बता रही हूँ, एक बार आप करके देखें। कहीं से बबूल की फली का इंतज़ाम करें, इसको भी सहित मिक्सी में बारीक पीस लें। ये पाउडर करीब आधा चम्मच गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट लें। इसके बाद करीब आधा घंटा कुछ ना लें। अगली टिप्स है, गर्म और ठंडे पदार्थों का सेवन एक साथ नहीं करना चाहिए। ये शरीर में कब्ज, पित्त और वात संबंधी संतुलन बढ़ाते हैं। अगली टिप्स है, खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। ये घुटनों से संबंधी व्याधियों को जन्म देता है। अगली टिप्स है, रात का खाना देर से नहीं खाना चाहिए। ये कब्ज, एपिज आदि बीमारियों को बढ़ाते हैं। अगली टिप्स है, सेहत अच्छी रखने के लिए अक्सर ही सेब के सेवन की सलाह दी जाती है। सेब में पेटियम नाम का सोल्यूबल फाइबर होता है जो पाचन को दुरुस्त रखता है। ऐसे में सेब के सेवन से पाचन के साथ आंतों को साफ होने में भी मदद मिलती है। इससे पाचन तो दुरुस्त रहता ही है, साथ ही कब्ज और दस्त वगैरह की दिक्कत भी दूर हो जाती है। शरीर को एंटी इन्फ्लेमेटरी अच्छा भी मिलते हैं। अगली टिप्स है, पपीता में पाए जाने वाले पपाया एंजाइम से खास तौर से पेट को फ़ायदा मिलता है। पाचन को दुरुस्त रखने के साथ ही पपीते के सेवन से पेट की समस्या भी दूर होती है। अगली टिप्स है, अमरूद पाचन तंत्र को मजबूत बनाने में बहुत फ़ायदेमंद फ़ायदा करता है, जिससे त्वचा चमकदार बनती है। स्किन संबंधी सभी समस्याओं को तेज़ी से ठीक करने का ये भी एक काम करता है। ये शरीर की गंदगी को बाहर निकाल कर शरीर को ताकतवर बनाने का काम करता है। ये आँखों को मजबूत बनाता है और मानसिक तनाव को भी दूर करने का भी प्रयास करता है। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Thank you for watching. धन्यवाद दोस्तों। Take care, miss you all.